यार जोहार स्वागते आप सबका परिक्षा साथी में सीजियल को ले करके देखिए बहुत सारी कोईरीज आते रहती है ठीक है रिगार्डिंग इग्जामिनेशन डेट अब मैं सबको बहुत इसपस्ट बोलता हूं कि अगर आपको कहीं भी कनफ्यूजन है मन में कि सीजियल ह होगा या फिर नहीं होगा तो आगे रेल्वेस पींसामिनेशन भी है अभी सिविल कौ्ट के इक वेकेशनई आई है कोटर की पहले बीकेंसी ऐसिस्टंट्ट की आ आई थी dalej कि यelshेंजा जोब भी लोग होंम के और आप सबने उन सभी vacancies को fill किया ओगर और वो सारी नौकरियां बहुत अच्छी है कोई भी नौकरी खराब नहीं है तो आपके मन में अगर doubt है तो आप वहाँ switch कर जाएए लिकिन ये देखने को मिलता है जितने भी candidate जो query करते हैं वो खुद ही इस बात को भी ये कहीं न कहीं accept करते हैं कि नहीं CGL कहीं करना है क्योंकि अगर CGL हो गया इस बार तो फिर problem हो जाएगी ठीक है तो इसके लिए आप किसी से कुछ पूछे ना आप लोग सब graduate हैं आप लोग सब खुद से इन सब चीजों को सोच सकते हैं बाकि जो न्यूज मुस्तक आती है वो न्यूज हर किसी के मोबाइल तक पहुँच आती होगी ठीक है कोई exclusive news related to CGL किसी के पास नहीं होता है उस सारा चीज ग्रूप में circulate करता है सभी लोग उस पर बात करते हैं ठीक है वो इस सारा information सब लोगों के पास जाता है और जितनी बातें अभी circulate हो रही है हवाओं में जो बातें चल रही है उसके हिसाब से CGL definitely होने जा रहा है ठीक है जून लास्ट जुलाई में chances है ये लोग CGL conduct करा हैं और उसके लिए सारी लोग तयारी भी कर रहे है और कहने वाले लोगों नहीं बोला है कि इस बार बहुत जादा news viral नहीं होगा ठीक है CGL को ले करके बहुत जादा news viral नहीं होगा सीधा notice देखने को मिलेगा और ये बात भी है कि बहुत short notice में एक्जाम इस बार होने वाला जिस प्रकार से JPSC हुआ था ये जो चुनाव वाला भी महौल चल रहा है ये चुनाव खतम होने तक 9 जून को साथ finally end हो जाएगा तो 9 जून तक आपका syllabus भी end हो जाना चाहिए पेपर 3 पे आपका बहुत अच्छा कंट्रोल हो जाना चाहिए और अगर पेपर 3 आपके कंट्रोल में है तो वो आपको सिविल कोट में रेलवे में हर जगा काम आएगा ठीक ऐसी लिए smartly अपने गोल को आप लोग चुनिए और उसको एक वाडिंग काम करिए एक और reminder में दे दू कि आज last है quiz का आज last quiz चलेगा कल से हम लोग target oriented अपने ग्रूप में process को start करेंगे आपको targets दिया जाएगा उन targets को आपको पढ़ करके आना है उन targets से related test लिया जाएगा उसका मैं solution दूँगा और जहां important होगा important PDF भी share किया जाएगा language हिंदी इंग्लिस mix रहता है language को लिए करके कोई समस्या नहीं होगी आपको ठीक है तो आज last data 200 लोग ने join कर लिया है और रड़ी 200 लोग इसमें enroll कर चुके है ठीक है तो still अगर आप में से कोई है ऐसा जिनको लगता है कि किसी ग्रूप में उनको होना चाहिए ताकि पढ़ाई में उनका मन लगा रहे वो engaged रहे पढ़ाई में तो आप लोग join कर सकते हैं otherwise अगर आपने library join किया है आप library जाते हैं आप group study करते हैं तो कोई आवशकता है नहीं आप लोग ऐसे भी इसको आराम से तैयारी इसका कर सकते हैं और अब हमारे टार्गेट वाच्प सरीफ पेपर 3 का हम लोग करा रहे हैं इसमें language का हम लोग नहीं करा रहे हैं ठीक है यह भी आपको मैं इस परस्ट बता दू बहुत सारे लोग message करके पूचते हैं यह सारी कहानी है जो भी करना है आप लोग decide कर लीजिए आने वाला एक दो महिना बहुत जादा इंपोर्टेंट है और ALP का सुनने में आ रहा है कि date भी दे दिया गया है ठीक है न जितने भी लोग है आप लोग लोग forms जितने भी आते हैं जहां पर भी आप eligible है form जरूर apply करके रखिए ठीक है बाकी जेपी सी का भी आने वाले टाइम पर आपको रिजल्ट वगरा देखने को मिल सकता है कफी टाइम निकल गया अभी तक revised answer की लोगों ने upload नहीं किया है करना चाहिए पताने इतना लेट लोगों को क्यों हो रहा है और सीजल से भी रिलेटेट अगर कुछ जानकारी ये लोग देते आयोग अगर इसको ले करके कुछ क्लियर करती तो छात्रों के लिए बहुत अच्छा हो जाता है ठीक आप exact date ना बताएं लेकिन कुछ तो insights छात्रों को दे जिससे उनको पढ़न क्योंकि अभी भी बहुत सारे चात्र हैं जो ये यकीन नहीं कर पा रहे हैं कि उन्हों की एक्जाम ले पाएंगे क्योंकि इन्हों ने पहला प्रयास सरकार का देखा हुआ है किस प्रकार से हुआ तो बहुत इंपोर्टन्ट है ये आयोग के लिए कि आप प्लीज इसके कु प्लीज आयोग को जो ठीक लगे वो तो करेगी नेताओं को कम से कम अपने तरफ से कुछ इस पर और क्लियर जानकारी जात्रों को देनी चाहिए कि आप लोग क्या सुचते हैं इस विसे में आप लोग भी कमेंट करिएगा मुझे लगता है कि बीच में एक दिन ट्विटर केंपेन वगरा फिर से रखा जाए और उसमें सरकार को टार्गेट नहीं करना सरकार से रिक्वेस्ट करना है प्लीज आप लोग जैसे सीजेल कि आप परफॉर्मेंस को देख कर कि कि आपने दो जैपेसी करा या आप सीजेल भी कराने जा रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है मुझे लगता है कि एक पॉजिटिव ट्विटर केमपेन चात्रों को आगे चल करके करना चाहिए या आने वाले एक दो दिन में और उर्गनाईस करना चाहिए ठीक है और जितने बड़े यूट्यूब चैनल्स हैं उनको भी इस पर बाते करनी चाहिए थोड़ा सा एक प्रिशर अगर क्रियेट किया जाए अभी के टाइम पर तो कहीं न कहीं जो तंत्र है और एक्टिवली इस पर काम करेगा जितने भी बड़े चैनल्स हैं उनको भी इस पर एक बार जरूर खुल करके बात करनी चाहिए जो कि मौन हो जाने से सॉल्यूशन नहीं है ठीक है बाकि आप लोग कमेंट करें आप लोग किस एक्जामनेशन को फोकस कर रहे हैं किसकी तयारी करेंगे क्योंकि एक्जाम तो अभी बहुत सारा होने वाला है ठीक है और अग्यान एबार रिपीट करतूं जिनको जॉइन कर करेंगे वो सारा कुईज आपको वहां पर दिख जाएगा ठीक है तो उसके लिए बहुत जादा परिसानी नहीं है लेकिन टार्गेट एक बार देने के बाद फिर दुबारा उन टार्गेट को रिपीट करना ग्रूप में ये कहीं ने कहीं तुला प्रॉब्लेमेटिक हो ज क्याल रखिए पढ़ाई करिए बहुत जरूरी है टेक केर गुडबाए